बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में डिस्कस करते हैं central serous chorioretinopathy CSCR का topic. तो आपने याद रखना है कि CSCR जो है ये एक तरह की रेटिनल डिटैचमेंट ही होती है, पर पर्टिकुलरली दो चीज़ें आपने इसमें याद रखनी है कि एक तो रेटिनल डिटैचमेंट होगी सीरस फ्लूइड की एक्यूमुलेशन की वजह से। सब रेटिनल स्पेस जो होती है ना, वो एरिया होता है कि रेटिनल पिगमेंट एपिथेलियम और न्यूरोसेंसरी रेटिना, इसके दरमियान वाली जो स्पेस होती है इसको कहते हैं सब रेटिनल स्पेस। अब इस सब रेटिनल स्पेस में जो फ्लूइड की एक्यूमुलेशन हो जाए, पर्टिकुलरली सीरस फ्लूइड, वो एक्यूमुलेट कर जाए और वो भी मैक्यूलर रीजन के अंदर, ठीक है। तो मैक्यूलर रीजन के अंदर सीरस फ्लूइड एक्यूमुलेट कर जाए सब रेटिनल स्पेस में, तो उसकी वजह से जो रेटिना की डिटैचमेंट होगी मैक्यूला वाले रीजन में, उसको कहते हैं central serous chorioretinopathy CSCR, ठीक है। सेंट्रल का से मुराद है कि मैक्यूला वाले रीजन में, और सीरस का मतलब है कि सीरस फ्लूइड हो, सीरस फ्लूइड एक्यूमुलेट हुआ हो। अब देखते हैं कि क्या कॉज होती है कि मैक्यूला वाले रीजन में serous fluid sub retinal space में किस तरह से एक्यूमुलेट हो सकता है। आपको जब मैंने एनाटॉमी पढ़ाई थी तो बताया था कि रेटिना में जो है ना ब्लड रेटिनल बैरियर सिस्टम होता है। तो दो तरह के बैरियर मैंने आपको बताए थे, एक तो इंटरनल बैरियर था, inner barrier, inner blood retinal barrier, और दूसरा था outer blood retinal barrier. Inner blood retinal barrier जो था ना, वो इधर जो रेटिना के अंदर जो कैपिलरीज थी उनकी एंडोथीलियम, एंडोथीलियम कहते हैं इनर लाइनिंग ऑफ कैपिलरीज को, तो इनर लाइनिंग जो थी उसकी ये जो सेल्स है एंडोथीलियल सेल्स, उनके बड़े टाइट जंक्शंस होते हैं, तो जिसके वजह से जो है ना ब्लड इधर अंदर से बाहर नहीं आ सकता। तो रेटिना आमतौर पे ट्रांसपेरेंट स्ट्रक्चर होता है, इसमें ब्लड वेसल्स तो रन कर रही होती हैं लेकिन ब्लड जो है ना ब्लड वेसल से बाहर नहीं लीक कर रहा होता। तो जो इंटरनल बैरियर है या इनर ब्लड रेटिनल बैरियर है उसकी वजह होती है ये tight junctions of endothelial cells. जबकि जो आउटर ब्लड रेटिनल बैरियर है वो क्या होता है कि ये जो रेटिनल पिगमेंट एपिथेलियम होती है, ये जो इसके सेल्स हैं एपिथेलियल सेल्स, इसका जंक्शन ये बहुत टाइटली पैक्ड होते हैं, और ये कोरोइड की जो लेयर है, कोरोइड की लेयर से फ्लूइड को लीक होके अंदर नहीं आने देते इधर सब रेटिनल स्पेस के अंदर। तो CSCR central serous chorioretinopathy में क्या हो रहा है कि मैक्यूला वाले रीजन में, मैक्यूला वाला रीजन आपको पता है कि सेंट पोस्टीरियर पार्ट होता है आई बॉल का, जैसे ये फुल पोस्टीरियर पार्ट जो है ना इसको मैक्यूला कहते हैं। मैक्यूला वाले रीजन में जो है ना रेटिनल पिगमेंट एपिथेलियम, उसका जो है ना वो बैरियर, जो बैरियर बना रही है उसमें कोई डिफेक्ट आ गया। फॉर इंस्टेंस इधर तो ये टाइटली पैक्ड है, पर ये जो जगह है इस जगह पे जो है ना टाइटली पैक्ड नहीं है, barrier outer blood retinal barrier टूट चुका है यानी कि। तो होगा क्या कि ये जो कोरियो कैपिलरीज हैं इधर से फ्लूइड लीक करेगा और लीक करके आके इधर सब रेटिनल स्पेस में आके एक्यूमुलेट करना शुरू कर जाएगा। तो जब इस जगह पे एक्यूमुलेट करेगा, अब ये जो सारा रीजन है ना, ये आप समझिए मैक्यूलर रीजन है, ये मैक्यूला वाला रीजन है। और तो इस मैक्यूला वाले रीजन में सब रेटिनल स्पेस में जब फ्लूइड इकट्ठा हो जाएगा तो उसकी वजह से न्यूरोसेंसरी रेटिना और रेटिनल पिगमेंट एपिथेलियम अलहदा हो जाएंगे, तो रेटिना डिटैच हो जाएगा। इसको कहते हैं central serous chorioretinopathy. तो आपने याद रखना है कि एक तो ये मैक्यूला वाले रीजन में होगा और दूसरा जो फ्लूइड होगा वो सीरस फ्लूइड होगा। इसके बाद रिस्क फैक्टर्स देख लेते हैं। तो एज जो है ना आपने याद रखना है ये नॉर्मली यंग एडल्ट्स में होती है, 20 से 40 साल की उम्र में, और टाइप ए पर्सनैलिटी हो तो उन उन लोगों में ज़्यादा होती है। इसके बाद इमोशनल स्ट्रेस या हाइपरटेंशन या अल्कोहल या स्टेरॉइड्स जो यूज़ करते हैं ना, उनमें ज़्यादा चांसेस होते हैं कि CSCR develop कर जाए। क्लिनिकल फीचर्स क्या होंगे इस डिजीज़ के? तो पेशेंट प्रेजेंट करेगा with sudden onset of unilateral painless blurred vision plus positive scotoma. तो जब भी मैक्यूला वाला रीजन इन्वॉल्व करेगा, मैक्यूला क्या होता है कि ये फॉर इंस्टेंस फंडस व्यू है रेटिना का, तो ये सेंट्रल रीजन जो है ये मैक्यूला का रीजन है, ये रिस्पॉन्सिबल है सेंट्रल विजन के लिए। सेंट्रल विजन का क्या मतलब है, ये अब फॉर एग्जांपल विजुअल फील्ड है, एक बंदे को इतना नज़र आ रहा है इस बॉक्स जितना, तो ये जो दरमियान वाला एरिया है इसको कहते हैं सेंट्रल विजुअल फील्ड, कि जो दरमियान वाला एक रीजन है जिसमें से नज़र आ रहा है वो सेंट्रल विजुअल फील्ड है। तो अगर मैक्यूला वाला रीजन इफेक्ट होगा तो सेंट्रल विजन फील्ड इफेक्ट होगी। तो इसमें CSCR में क्या होगा, आपने दो बातें याद रखनी है कि एक तो सडन ऑनसेट होगा, ग्रेजुअल नहीं होता, सडन होता है। दूसरा यूनिलैटरल पेनलेस होता है, यूनिलैटरल पेनलेस ब्लर्ड विजन, और साथ में पॉजिटिव स्कोटोमा होता है। स्कोटोमा किसे कहते हैं कि विजुअल फील्ड में एक रिंग शेप्ड जो है ना रीजन, उसमें सही नज़र नहीं आ रहा, उसमें से ब्लर नज़र आ रहा है। जैसे बाकी सारा तो सही नज़र आ रहा है, लेकिन ये एक रिंग शेप्ड अंदर गोल सा रीजन होगा जिसमें ब्लर नज़र आ रहा होगा। इसके अलावा मेटामॉर्फोजिया होगा इसमें। मेटामॉर्फोजिया क्या होता है, ये होता है एक कंडीशन है जिसमें इमेज डिस्टॉर्ट हो जाती है। फॉर इंस्टेंस अब ये एक स्ट्रेट लाइन है, अब नॉर्मल पर्सन को तो ये स्ट्रेट नज़र आ रही है, पर जिसको मेटामॉर्फोजिया होता है उसको ये ऐसे टेढ़ी मेढ़ी सी लाइन नज़र आती है। तो एक तो मैंने आपको बताया पॉजिटिव स्कोटोमा होगा, फिर मेटामॉर्फोजिया होगा, और तीसरे नंबर पे इमेजेस स्मॉल नज़र आएंगी। नॉर्मली अब एक बॉल है फॉर इंस्टेंस वो इतनी है, पर माइक्रोप्सिया होता है कि इमेजेस नॉर्मल से स्मॉल नज़र आए, तो वो जिसको माइक्रोप्सिया होगा उसको ये बॉल इतनी नज़र आएगी। तो ये आपने तीन फीचर, तीन चार फीचर्स याद रखने हैं कि एक तो सडन ऑनसेट होगा, यूनिलैटरल होगा, पॉजिटिव स्कोटोमा होगा, मेटामॉर्फोजिया होगा और माइक्रोप्सिया होगा।
जब चेक करेंगे, एग्जामिनेशन करेंगे तो विजन जो है ना वो टिपिकली सिक्स बाय नाइन या सिक्स बाय एटीन होता है। इसका क्या मतलब होता है सिक्स बाय नाइन का या सिक्स बाय एटीन का, कि नॉर्मल बंदे को जो नाइन मीटर से चीज़ नज़र आ रही है, पेशेंट को वही चीज़ सिक्स मीटर से नज़र आ रही है, यानी कि उसकी नज़र कमज़ोर है। रेटिनोस्कोपी करते हैं तो हमें पता चलता है कि हाइपरमेट्रोपिया होता है usually due to elevation of neurosensory retina. इसका क्या मतलब है कि फॉर इंस्टेंस ये आई बॉल है, इधर न्यूरोसेंसरी रेटिना है फॉर इंस्टेंस। अब हाइपरमेट्रोपिया में क्या होता है कि इमेज जो है ना, इधर लेंस है, लेंस से लाइट, लेंस से लाइट पास होके रेटिना के पीछे इमेज बन रहा होता है, ठीक है। इसको कहते हैं हाइपरमेट्रोपिया। नज़दीक की नज़र जिनकी कमज़ोर होती है, इनकी रेटिना के पीछे इमेज बन रहा होता है। अब होगा क्या कि central serous chorioretinopathy CSCR में मैंने कहा कि मैक्यूला वाले रीजन में सीरस फ्लूइड एक्यूमुलेट हो गया है, तो मैक्यूला वाला रीजन ऐसे बाहर को उभर आएगा, एलिवेट हो जाएगा। तो ये रीजन जब एलिवेट हो जाएगा तो नॉर्मली फॉर इंस्टेंस इधर बन रहा था इमेज, तो ये अब एलिवेट हो गया, तो अब इमेज उधर ही बन रहा है पर रेटिना ही आगे आ गया है, तो जिसकी वजह से हाइपरमेट्रोपिया डेवलप हो जाता है, ठीक है। तो ये आपने याद रखना है कि न्यूरोसेंसरी रेटिना की एलिवेट होने की वजह से इमेज जो है वो रेटिना के पीछे बनना शुरू हो गया, जिसकी वजह से नज़दीक की नज़र कमज़ोर हो गई है, जिसको कहते हैं हाइपरमेट्रोपिया। फंडस एग्जाम करेंगे तो राउंड और ओवल एलिवेशन होगी न्यूरोसेंसरी रेटिना की मैक्यूलर एरिया पे, ये मैंने आपको इधर बताया। ऐसे राउंड सी ये जगह एलिवेट हुई होगी क्योंकि जाहिर सी बात है पीछे फ्लूइड एक्यूमुलेट की हुआ हुआ है, तो जिसकी वजह से एलिवेट हो गई है। और फोवियल रिफ्लेक्स एब्सेंट होगा या डिस्टॉर्टेड होगा। फोवियल रिफ्लेक्स क्या होता है? मैक्यूला जो है ना, मैंने आपको बताया कि ये रेटिना है तो सेंट्रल एक डिप्रेस्ड पार्ट उसको मैक्यूला कहते हैं। मैक्यूला का भी एक सेंट्रल डिप्रेशन होती है जिसको फोविया कहते हैं। अब नॉर्मली क्या होता है, फोवियल रिफ्लेक्स या फोवियल लाइट रिफ्लेक्स होता है कि अगर एक बीम ऑफ लाइट डाली जाए इस फोविया पे तो इससे रिफ्लेक्ट करके वापस आती है। पर अब जाहिर सी बात है इस रीजन में, मैक्यूला वाले फोविया वाले रीजन में पीछे फ्लूइड एक्यूमुलेट किया हुआ है, तो वो लाइट रिफ्लेक्ट होके नहीं आएगी, तो इसको कह देते हैं कि फोवियल रिफ्लेक्स एब्सेंट है। इसके बाद इन्वेस्टिगेशंस क्या करेंगे, एम्सलर ग्रिड टेस्टिंग करेंगे। किसके लिए? मेटामॉर्फोजिया को चेक करने के लिए। ये क्या होता है, इसमें ऐसा सा एक चार्ट होता है, इसमें सीधी ऐसे लाइंस, वर्टिकल लाइंस भी होती हैं और हॉरिजॉन्टल लाइंस भी होती हैं, ठीक है। अब नॉर्मल पर्सन को तो ये सीधी लाइनें नज़र आ रही हैं, पर जिसको मेटामॉर्फोजिया होता है उसको ये लाइनें जो है ना दरमियान वाले रीजन से ऐसे टेढ़ी मेढ़ी सी नज़र आ रही होती हैं, ठीक है। इसके बाद फंडस फ्लोरेसिन एंजियोग्राफी एफ एफ ए करेंगे तो वो लीकेज शो करेगी। तीन पैटर्न्स होते हैं लीकेज के। पहले मैं आपको बताता हूँ एफ एफ ए क्या होती है। इसमें एक हम डाई इंजेक्ट करते हैं बाजू की वेन में, उधर से डाई चलता हुआ जब रेटिनल ब्लड वेसल्स में जाता है तो तम तो उधर हम जो है ना कैमरा के थ्रू उसकी इमेजेस लेते हैं और फिर हमें पता लग जाता है कि रेटिना में किस किस जगह पे डाई सही जगह पहुंचा है। तो अगर कोई एनॉमली प्रेजेंट हो, फॉर इंस्टेंस कोई ब्लड वेसल्स का मसला, रेटिनल ब्लड वेसल्स का, या रेटिना ही डिटैच किया हुआ है, तो उस जगह पे जो है ना ब्लड, अगर तो कोई अक्लूजन है ब्लड वेसल में तो आगे डाई जाएगा नहीं, अगर रेटिना डिटैच किया हुआ है तो डाई पीछे स्पिल हो जाएगा। तो एफ एफ ए जो है ना उसमें वो लीकेज शो करेगा। तीन फॉर्म्स की लीकेज होती है। एक होती है इंक ब्लॉट पैटर्न या एक्सपेंसाइल डॉट पैटर्न। इसमें क्या होता है कि ये फॉर इंस्टेंस मैक्यूला वाला रीजन है, तो इंक ब्लॉट पैटर्न का मतलब है कि मैक्यूला वाले रीजन में ऐसे डॉट से बन बनना शुरू हो जाते हैं हाइपर फ्लोरेसेंस के। हाइपर ये एफ एफ ए पे नज़र आते हैं एज वाइट डॉट्स। मैं आपको भी दिखाऊंगा भी कि एफ एफ ए कैसा नज़र आ रहा होता है। तो इंक ब्लॉट पैटर्न या एक्सपेंसाइल डॉट में ऐसे डॉट से बने होते हैं हाइपर फ्लोरेसेंस के। स्मोक स्टैक पैटर्न में क्या होता है कि ऐसे ना एक ऊपर को स्मोक की तरह एक ऐसा सा हाइपर फ्लोरेसेंस का पैटर्न होता है जो बाद में ऐसे अम्ब्रेला शेप्ड बन जाता है, ठीक है। तीसरा होता है मल्टीपल लीक पैटर्न। इसमें क्या होता है कि मल्टीपल जगह, एक से ज़्यादा जगह से लीक हो रही होती है डाई, जो हाइपर फ्लोरेसेंस स्पॉट्स बनते हैं ना वो एक से ज़्यादा जगह पे बनना शुरू हो जाते हैं। तो एफ एफ ए में हमें ये तीन पैटर्न्स मिलते हैं, ink blot pattern, smoke stack और मल्टीपल लीक पैटर्न। इसके बाद देखते हैं आई सी जी ए, इंडोसायनिन ग्रीन एंजियोग्राफी। इसमें भी सेम ही एफ एफ ए वाला सिस्टम ही होता है, लेकिन फ़र्क क्या होता है कि इसमें हम इंडोसायनिन ग्रीन डाई इस्तेमाल करते हैं। और इसका फ़ायदा क्या होता है कि ये ना अब एफ एफ ए डाई जो है ये सिर्फ रेटिनल ब्लड वेसल्स को जो है पेनिट्रेट, रेटिनल ब्लड वेसल्स में जाता है, जबकि ये इंडोसायनिन ग्रीन डाई जो है ना ये कोरॉइडल वस्कुलेचर में भी जाता है। जो कोरॉइड की वस्कुलर सेकंड जो लेयर होती है ना आई बॉल की, कोरॉइड की लेयर, उसको भी पेनिट्रेट करता है और कोरॉइड की ब्लड वेसल्स के बारे में भी हमें इंफॉर्मेशन देता है कि उनमें लीकेज है या ऑक्लूजन है। इसके बाद जो गोल्ड स्टैंडर्ड है चेक करने का CSCR को या कोई भी मैक्यूलर डिजीज़ को, वो होता है ओ सी टी। ओ सी टी में थिकनेस पता लग जाती है कि जैसे मैंने आपको ये डायग्राम में समझाया ना कि ये जो डायग्राम है CSCR में सेम ऐसे ऐसे जो है ना थिकनेस पता लग रही होती है कि इस ये स्पेस नज़र आ रही होती है और स्पेस में फ्लूइड नज़र आ रहा होता है, एलिवेशन नज़र आ रही होती है। मैं आपको दिखाता भी हूँ ये एफ एफ ए और ये ओ सी टी में कैसा नज़र आएगा CSCR।
अब ये देखें, ये CSCR में हमें फंडस फ्लोरेसिन एंजियोग्राफी में लीकेज पैटर्न नज़र आ रहा है। तो ये जो वाइट डॉट है ये शो कर रहा है कि ये इंक ब्लॉट पैटर्न है या एक्सपेंसाइल डॉट पैटर्न है। सिमिलरली ये जो वाइट डॉट है ये भी हमें लीकेज शो कर रहा है इंक ब्लॉट पैटर्न में, ठीक है। तो ऐसा सा अगर एक डॉट नज़र आएगा तो वो इंक ब्लॉट पैटर्न होगा। और ये देखें, ये जो है ना, ये हमें लीकेज पैटर्न नज़र आ रहा है स्मोक स्टैक अपीयरेंस में, ठीक है, कि ऐसे जैसे स्मोक जो है ना, स्मोक होता है तो या जो अम्ब्रेला पैटर्न बना लेता है, तो ये इसको कहते हैं स्मोक स्टैक पैटर्न। अब ये देखें, this is an OCT of a patient of central serous chorioretinopathy showing retinal detachment from the region of macula. तो ये देखें, ये मैक्यूला के रीजन में uh, जो न्यूरोसेंसरी रेटिना की लेयर है, ये जो लेयर है, ये जो है ये सेपरेट हो गई है फ्रॉम रेटिनल पिगमेंट एपिथेलियम। ये जो लेयर है ना, ये रेटिनल पिगमेंट एपिथेलियम की है। तो अगर मैक्यूला वाले रीजन में सब रेटिनल स्पेस में, ये जो स्पेस है ये सब रेटिनल स्पेस है, इसमें सीरस फ्लूइड की एक्यूमुलेशन की वजह से न्यूरोसेंसरी रेटिना सेपरेट हो जाए फ्रॉम रेटिनल पिगमेंट एपिथेलियम, यानी कि सीरस फ्लूइड की एक्यूमुलेशन की वजह से रेटिनल डिटैचमेंट हो जाए इन द मैक्यूलर रीजन, तो इसी को ही सेंट्रल सीरस कोरियोरेटिनोपैथी कहते हैं। तो ओसीटी जो है ना, हमें ऐसा नज़र आता है। अब देखते हैं कि CSCR का कोर्स क्या-क्या हो सकता है। तो 80% केसेस में आपने याद रखना है कि स्पॉन्टेनियस रेजोल्यूशन हो जाती है, कि 80% केसेस जो है ना वो खुद ही रिजॉल्व कर जाते हैं, किसी ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ती। क्रॉनिक कोर्स में होता ये है कि बारह, अगर तो 12 मंथ से ज़्यादा ड्यूरेशन हो गई है तो वो क्रॉनिक में कन्वर्ट हो जाता है। और बुलस टाइप में क्या होता है कि अब फ्लूइड फील्ड जो है ना, एक वेसिकल बन जाता है, एक लीजन बन जाता है जिसमें फ्लूइड भरा होता है, तो उसको कह देते हैं बुलस टाइप है। इसके बाद ट्रीटमेंट क्या होगी CSCR की, तो 80% केसेस में मैंने आपको बताया कि स्पॉन्टेनियस रेजोल्यूशन हो जाती है। तो ट्रीटमेंट यही है कि रीअश्योरेंस करवाते हैं और सिर्फ ऑब्जर्व करते हैं। इसके अलावा रिस्क फैक्टर्स को कम करते हैं, उसके लिए लाइफस्टाइल चेंज करेंगे, smoking, hypertension, type A personality, इन चीज़ों को जो है ना कंट्रोल करते हैं, और अल्कोहल और स्टेरॉइड्स को कंट्रोल करते हैं, ठीक है। स्टेरॉइड को डिसकंटिन्यू कर देते हैं, स्टेरॉइड ट्रीटमेंट को। लेज़र, इसके बाद फिर लेज़र ट्रीटमेंट करते हैं। लेज़र ट्रीटमेंट क्यों करते हैं कि फॉर इंस्टेंस कोई जो लीकेज हो रही है, अब ली, कोई लीकेज हो रही है जिसकी वजह से मैक्यूला वाले रीजन में जो है सीरस फ्लूइड आ रहा है, तो उस लीकेज को बंद करने के लिए, उस लीक को सील करने के लिए हम लेज़र का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो दो तरह की लेज़र होती है, एक तो माइक्रो पल्स डायोड लेज़र होती है और एक दूसरी आर्गॉन लेज़र होती है। अब लीकेज को सील करना, फॉर इंस्टेंस कोई ब्लड वेसल है, इस ब्लड वेसल से लीक हो रहा है फ्लूइड, तो इस इधर इधर क्योंकि कोई डिफेक्ट है तो इस डिफेक्ट को सील करने के प्रोसेस को फोटोकोगुलेशन कहते हैं। तो लेज़र ट्रीटमेंट में आपने याद रखना है दो तरह की लेज़र होती है, एक माइक्रोपल्स डायोड लेज़र है और दूसरी आर्गॉन लेज़र है।
इसके अलावा फोटोडायनामिक थेरेपी भी यूज़ हो सकती है, पीडीटी, ठीक है। फोटोडायनामिक थेरेपी में मैंने आपको आरडी वाली वीडियो में भी बताया था कि एक लाइट सेंसिटिव डाई होता है, उसको कहते हैं वर्टिपोर्फिन। इसको पहले इंजेक्ट करते हैं, जो भी डिवाइडिंग सेल्स होते हैं पर्टिकुलरली ब्लड वेसल्स के जो नियोवास्कुलराइजेशन हो रही होती है, तो ये जो डाई है ये उधर पहुंचता है डिवाइडिंग सेल्स में। इसके बाद फिर हम डायोड लेज़र इस डाई पे डालते हैं जिस, जिस जो फिर सील, सील कर देता है जिस जगह से लीक हो रहा होता है। इसके बाद इंट्राविट्रियल एंटी वीईजीएफ्स दे सकते हैं। ये एंटी वीईजीएफ्स जो है ना, वस्कुलर एंडोथीलियल ग्रोथ फैक्टर्स जो होते हैं जिसकी वजह से नियोवास्कुलराइजेशन हो रही होती है, उनको, उनके एक्शन को निगेट करते हैं, और ये एंटी वीईजीएफ्स जो है ना नियोवास्कुलराइजेशन के प्रोसेस को कम करते हैं।